यह आवस्यक नहीं कि हर लड़ाई जीती जाए आवस्यक गोया है कि हर खार के कुछ सीखी जाए ज़िया प्रयास करने के बाद भी असक्वन हो जाए तो भी उस गगती से हर हाल में बैथर होंगे जिसको बिना किसी प्रयास के सबलता मिल गई है जो साथ रहकर छेल करे उससे बड़ा सब्रू कोई और नहीं है जो प्राप्त है वो ही पर्याप्त है दो सब्दों में ही सुख बेहिशाब है ज़िकिसी व्यक्ती की कोई बात बुरी लगे तो दो तरह से सोचो ज़िकिसी महत्वपून है तुब बात बोल जाओ और यदि बात महत्वपून है तुब व्यक्ती को बोल जाओ उसी धन पर नहीं परिश्टीकियों पर निर्भर करती है जहां एक व्यक्ती खिलाउने बेच कर फुस होता है वही एक बच्चा फिलोने को खरीद पर फुस होता है इस वर भार रूप में तुम्हारी मदद करने आता है उसे डूढ़ना मत सिर्फ पहचानना इस तंसार में देखने के लिए बहुत सुन्दर श्चान है सबसे सुन्दर जगह है बंद भाखों से अपने बिद्धा देखने नई समय की प्रतिक्षा करके खुद को मुर्ख मत बनाईए तो कि समय तभी आएगा जब उसे सही बनाने के लिए आप प्रयात्र करेंगे चापलूस्ट और आलोचक में तेवल इतना अंत्र है कि चापलूस्ट अच्छा बनकर भी बुरा करता है जबकि आलोचक बुरा बनके भी अच्छा करता है सत्य कभी दावा नहीं करता मैं सही हूँ लेकिन जूर हमेशा दावा करता है सिर्फ मैं ही सही हूँ ऐसा प्रेम जो आपके व्यक्तित्व को नश्ट करते वो प्रेम प्रेम नहीं अपराद है आसान जीवल की प्रात्ना करने के बजाए प्रात्ना उस सक्ति को पाने के लिए करो जो तुम्हें एक मुश्किल जीवल को सहन करने की छमता दो संसार जवरत के रियम पर चलता है सर्दियों में जिस सूरज का इंतजार होता है उसी सूरज का गर्मियों में तिरशकार भी होता है आपकी कीमत तब होगी जब आपकी जवरत होगी झाल